चले भाई, बुधवार की सुबह हफ्ते का मिड पॉइंट। जी हाँ, अभी पूरे तीन कारोबारी सत्र बचे हैं वीकेंड आने में, और उसकी इंपॉर्टेंस इसीलिए है कि लग ऐसा रंग लगा है कि बाजार की गिरावट वीकेंड पे ही जाके जब सैटरडे संडे मार्केट्स बंद होंगे तभी थमेगी। कल दरअसल back to back eighth straight trading session था जब भारतीय बाजारों में दबाव के साथ, कमजोरी के साथ लाल निशान में कामकाज होता हुआ नजर आया। और कल वो टिकर टीम बता रही थी 30 अप्रैल से 13 मई 2019 तब ऐसा आया था जब 9 रेड बार्स बने थे एक साथ बैक टू बैक। उसके बाद चार साल बाद उसी तरह की बैक टू बैक पिटाई भारतीय बाजार इस समय झेलते हुए। आज कल तक आठ ट्रेडिंग बार्स लाल हो चुके हैं, तो पेनफुल रहा है। काय का ओवरसोल्ड, काय का सिस्टम में एग्रेसिव शॉर्ट्स, काय का बैंक निफ्टी की रिलीफ रैली जो परसों देखने को मिली थी, सब धरा का धरा रह गया। कल फिर भारतीय बाजारों में आधे परसेंट की कमजोरी, आधे परसेंट का दबाव। लेकिन हां, आज पेनल्टीमेट सेशन, आज वो एक्सपायरी से पहले वाला डी माइनस वन, देखते हैं कैसा पैन आउट होता है, क्या वाकई कोई रिलीफ स्क्रीन पे आती है या नहीं। अच्छा, आज खुलते ही कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो आपको नजर रखनी है। पहला, हमारा जो शाम को कल Q3 GDP का आंकड़ा है उस पर हम खुलते ही रिएक्ट करेंगे। कमजोर था वो आंकड़ा, डिटेल्स बाद में लेकर आता हूं। आज फरवरी ऑटो बिक्री के आंकड़े आना शुरू होंगे, मिले जुले रहने वाले हैं, ध्यान रखिएगा। कोई सीवी बेहतर कर जाएगा, कोई एंट्री लेवल की दिक्कतें जस की तस बनी रहेंगी, तो मिले जुला रुझान वहां से देखने को मिलेगा। और आज लंबे अरसे बाद एक आईपीओ भी खुलने जा रहा है, जिसकी डिटेलिंग जब मैं इवेंट्स कैलेंडर लेकर आऊंगा तब मेंशन करूंगा। लेकिन आज के लिए क्यूज, Sgx Nifty कह रहा है हम मई के 2019 के रिकॉर्ड की तरफ बढ़ रहे हैं। फिर लाल निशान के साथ शुरुआत होगी, एक चौथाई फीसदी के दबाव के साथ। इंडिकेशंस ऐसे हैं कि हम शुरुआत करेंगे वेडनेसडे के दिन। अब ये दबाव का पीछे के रीजन समझिए। कल फिर यूएस के मार्केट्स दबाव में थे, तीन फ्लैट से तीन चौथाई फीसदी, फ्लैटिश था nasdaq, तीन चौथाई फीसदी का दबाव डाउ जोन्स झेल रहा था। पर ये दिन के दौरान ऑलमोस्ट फ्लैट लाइन के आसपास था डाउ, महज 15-16 पॉइंट का दबाव, वो 15-16 पॉइंट का दबाव बढ़ते बढ़ते 232 अंकों के दबाव के साथ क्लोज, फिर ऊपरी स्तरों पे या फिर फ्लैट लाइन पर टिक ही नहीं पाए, फिर वो प्रेशर माउंट हुआ सेशन के दौरान, जैसे हमने परसों स्क्रीन ऐसे ही एग्जैक्टली प्ले आउट होती हुई देखी थी, वही मूड माहौल लिंगर ऑन करता हुआ, कंटिन्यू करता हुआ। उसके ऊपर से आज भी यूएस के फ्यूचर्स एक तिहाई से आधे परसेंट का दबाव, जो ज्यादा दबाव दिखा रहा है, जो पॉकेट कल थोड़ा सा आउट परफॉर्म कर गई, nasdaq फ्लैट था, आज वही आधे परसेंट का दबाव दिखा रहा है। तो यानी कि वहां यूएस में आज भी मूड बिगड़ा रहेगा, ऐसे इंडिकेशंस आ रहे हैं। तो हुआ क्या, हमने कहां छोड़े थे फ्यूचर्स, कहां खड़े फ्यूचर्स आपकी स्क्रीन पे। जब हम कल क्लोज हो रहे थे, फ्लैट से एक चौथाई फीसदी फ्यूचर्स में दबाव था। दबाव कल भी ज्यादा आ गया, आज सुबह के फ्यूचर्स और नीचे ले गए, तो इसीलिए वो डिफरेंशियल तगड़ा हो चुका है। 300 पॉइंट, 200, 250, 300 पॉइंट डाउ पे, और लाइकवाइज बाकी पॉकेट्स, बाकी बेंचमार्क्स आपकी स्क्रीन पे। ये जो दिक्कतें हैं, यूएस का पेन है, वो एशिया को और वो हमें डाइजेस्ट करना है। शायद ये रीजन है हम 40-50 पॉइंट नीचे आज की ट्रेडिंग सेशन में खुलेंगे।